स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों डायबिटीज़ के मरीजों के लिए तीन प्रकार की चाय के बारे में, जिनका सेवन अगर कोई भी डायबिटीज़ पेशेंट करता है तो उसको डायबिटीज़ कंट्रोल में बड़ी मदद मिल सकती है। तो दोस्तों आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और सबसे पहले मैं आपको बताऊं दोस्तों कि डायबिटीज़ की बीमारी में ब्लड शुगर लेवल को काबू में रखना सबसे ज़रूरी काम है और अगर ऐसा ना करें तो खून में जो ग्लूकोज़ का लेवल है वो बढ़ जाता है और फिर गंभीर बीमारियां जो हैं वो घेर लेती हैं, जैसे कि किडनी ख़राब होना, हार्ट अटैक आना या फिर हार्ट की अन्य बीमारियों का होना। तो इसलिए दोस्तों आज हम तीन प्रकार की ऐसी चाय के बारे में बात करने वाले हैं जिनसे डायबिटीज़ के कंट्रोल में मदद मिल सकती है और ये ऐसे आयुर्वेदिक ड्रिंक है दोस्तों जिन्हें इंस्टेंटली यानी तुरंत तैयार किया जा सकता है और इनके फ़ायदे प्राप्त किए जा सकते हैं। तो जानते हैं सबसे पहली चाय के बारे में, और ये है गुड़हल की चाय। दोस्तों इस चाय में पॉलीफिनॉल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स और एंथोसाइनिन भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और गुड़हल की चाय से न सिर्फ इंसुलिन जो है वो मैनेज होता है बल्कि ब्लड शुगर को भी कंट्रोल किया जा सकता है लंबे समय तक। आप दिन में एक से दो बार गुड़हल की चाय पी सकते हैं। इसको तैयार कैसे करना है मैं आपको बताऊं दोस्तों कि दो से तीन गुड़हल के सूखे हुए फूल लेने हैं, मार्केट से मिल जाते हैं गुड़हल के सूखे हुए फूल, आप ला सकते हैं। तो इन दो से तीन सूखे हुए गुड़हल के फूलों को दो कप पानी में तब तक उबालें जब तक कि पानी का रंग लाल ना हो जाए और फिर उसके बाद इसे छान कर एक कप छान कर पी जाएं और ये आपको फ़ायदा करेगा। फिर दूसरा आइटम है दोस्तों, दूसरी चाय है वो है दालचीनी की चाय। और मैं आपको बताऊं दोस्तों कि स्वाद बढ़ाने के साथ साथ दालचीनी ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करने में मदद करती है। दोस्तों अगर आप नियमित रूप से दालचीनी की चाय सुबह खाली पेट पीते हैं एक कप, तो ये आपके हृदय को भी स्वस्थ रखती है और आपकी ब्लड शुगर को भी बढ़ने नहीं देती। तो ज़रूर पीजिए ये चाय। और बनाने कैसे है मैं आपको बताऊं कि तीन से पाँच ग्राम दालचीनी पाउडर दो कप पानी में डालकर उबालिए उसे लगभग दस मिनट तक। फिर दोस्तों जितना भी पानी रह जाए उसमें से एक कप छान करके उसे पी जाइए। अगर दो लोग हैं तो आधा आधा करके पी जाइए, लेकिन ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। किसी को डायबिटीज़ है या नहीं है, सभी लोगों को ये जो चाय है ज़रूर पीनी चाहिए सुबह खाली पेट। फिर तीसरी चाय है दोस्तों वो है ब्लैक टी, और स्वास्थ्य के लिहाज से बेहद लाभदायक है ब्लैक टी। इसमें कई तरह के पोषक तत्व हैं, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं दोस्तों, और ये ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में भी मदद करती है। ऐसे में डायबिटीज़ के मरीज अपनी रूटीन में काली चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं, उन्हें करना चाहिए। और अगर आप दो से तीन चाय भी रोज़ाना पी सकते हैं तो ये आपको फ़ायदा करेगी। ब्लैक टी पीने का सही तरीका ये है कि आप इसमें कोई भी शुगर ऐड ना करें, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कुछ मीठा तो इसमें शहद मिला सकते हैं, लेकिन चीनी ना मिलाएं।
Black tea insulin sensitivity में सुधार करती है दोस्तों और ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में भी सहायक है। एक और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये ब्लड क्लॉटिंग के खतरे को कम करती है। तो ध्यान दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमारा नाम है biovedics. Thank you very much.